आज शनीवार है और मैंने सोचा क्यों ना आपको एक ऐसा मुहनी मंत्र दिया जाए जो की अपने आप में एक अजूबा है एक बार कर देने से किसी को भी आपके वशिभूत कर देगा ऐसे मंत्रों की कमी नहीं है लेकिन इनको चलाना जिसे आता है वो ही इसको प्रियोग मिला सकते है अन्य था मंत्र तो बहुत है लेकिन इनको चलाने की कला जिसके पास है वही चला सकते हैं अब जो जिसने कभी साधना ही नहीं किये और वो इस मंत्र को चलाएगा तो यकीन मानिये ये बिलकुल काम नहीं करेगा इसके लिए आपको यम नियम आहार प्राणयाम नक्षत्र थोड़ा बहुत तो आपके पास ग्यान होना चाहिए मंत्रों का कि मंत्रों को किस तरह से चलाते हैं किस तरह से इनका पालन करते हैं और उसके बाद आसन नियम ये सब बहुत जरूरी है तो मोहिनी मंत्र क्या होता है कि किसी को भी अपने अनकूल करने के लिए हम मोहिनी मंत्र का प्रयोग करते हैं और ये जो मंत्र मैं आज आपको बता रहा हूँ ये आपको इतनी शमता दे देगा कि आप जहां से गुजरेंगे वहाँ पर जो भी आपको देखेगा वो वशी भूत हो जाएगा ऐसा नहीं है कि बिल्कुल पागली हो जाएंगे आपके लिए लेकिन जिस तरह से अगर आप कहीं से निकल गए तो लोग मुड़कर जरूर देखें कि ये कैसा आदमी गया है एक ऐसा चाम आपके पास आजएगा एक ऐसी दिव शक्ति आपके साथ चलेगी जो कि लोगों को आपकी तरफ आकरशित करेगी अगर कोई दूर दराज का व्यक्ति भी आकर आपको एक बार देख ले तो वो कहेगा कि मैंने आपको पहले कहीं देखा है आप अपना पंसा लगेगा इसमें अब इस मंत्र की विधी जान लेजे कि इसको करना किस प्रकार है जब आप इस साधना को करें तो इतना मान के चलीएगा कि 41 दिनों तक आपको ये साधना करनी है तो इस से पहले आपको एक कमरा जो है वो साफ सुतरा कर लेना है बिल्कुल अच्छे से साफ सुतरा कर लीजिए और ऐसे कक्ष का चैन करें जिसमें की रोशनी आती हो हवादार हो और उसमें बैठ कर आपको आनन्द आए एक सुक्य नुभूती हो तो ऐसे जगे पर आपको ये साधना करनी है और इसमें आपका आहार जो रहेगा वो सात्विक रहेगा जो मासाहरी है वो इस प्रयोक को ना करें अगर मासाहरी करना चाहते हैं तो पहले अपना जो आहार है उसको चेंज कीजिए इसके बाद आपको जो है सात्विक रहना है अपने विचारों पर भी ध्यान देना है 41 दिनों तक और इस मंत्र का लगातार जाब करना है दिन में तीन बार त्रिकाल संध्या इसका जाब करना है यथा संभव जितना हो सके जितनी आप माला कर सके उतना आप इसको जप ये रोज तो होगा ये कि आपके भीतर एक ऐसी आकरशन शक्ती आ जाएगी जो कि दूर खड़े किसे आदमी को भी मोहित कर लेगी ये बहुत ही प्राचीन विती है जो कि विरले ही किसी को पता होगी लेकिन क्योंकि हमारे जो सूत्र हैं वो जगे जगे पर फैले हुए हैं वो कही ना कहीं से हमें ऐसे मंतर ऐसे यंतर ऐसे तंतर बताते रहते हैं जो कि आम जंता की पहुंच से परे हैं तो हमारे पास ऐसे ऐसे चीजें ऐसे मंतर ऐसे यंतर आते रहते हैं जो कि विरले ही किसी के पास होंगे बहुत ही मुश्किल है कि किसी के पास आज की डेट में ये मंतर यंत्र की जानकारी हो अगर किसी के पास है तो वो बहुत ही पहुचे हुए लोग होंगे तो आपको करना क्या है इस मंतर का जाब करना है 41 दिनों तक इसके बाद जो भी समगरी होगी जो भी आप फूल पत्तियां चड़ाएंगे मातेश्वरी को जो भी मिठाई होगी उनको बच्चों में बाढ़ दें और आखरी दिन में जितना भी सारा कुछ होगा उस समान को इकटा करके नदी में बहा दें सात्विक रहें और इस मंतर का जितना गुम्फन करेंगे उतना अधिक आपको ये पावर्स मिलेंगी तो मंतर सुन लीजिए मंतर है मंतर है ओम वदवद सर्वजन मम वश्यम कुरु कुरु स्वाह मंतर एक बार फिर से ओम वदवद सर्वजन मम वश्यम कुरु कुरु स्वाह ये जो मंतर है ये सभा मोहन के लिए है इस मंतर से आप पूरी सभा को भी अपनी और केंद्रित कर सकते हैं और जब इस मंतर को चलाना हो उससे पहले आपको इसकी सिध्धी लेनी होगी सिद्धी का प्रियोग मैं आपको बताई चुका हूँ कैसे करना एक तालिस दिनों तक एक तालिस दिनों तक इसका जब कीजेगा तो आपके भीतर खुछ ऐसी आलोकिक शक्तियां योद्पन कर देगा जिससे की जो भी आपको देखेगा बस टक टकी लगाए आपको देखता रहेगा जिसको मंतर साधना आता है वो इसका प्रियोग भली भाती कर पाएगा लेकिन जो तर्क वितर्क करेंगे वो किसी भी मंतर को नहीं चला पाएंगे तो ये मंतर आपके लिए मैं इस आशा के साथ दे रहा हूँ कि आप इसका लाब उठाएंगे अपनी परसनालिटी को ऐसा बनाएंगे कि एक बार कोई देख ले तो बस देखता रहे जाए इस मंतर से आप अपनी सौंदरे को भी बढ़ा सकते हैं यदि किसी को आकरशित नहीं करना तो आप सौंदरे के लिए भी आपकी जैसी मंशा होगे जैसा आप सोच कर इसको करेंगे कि मुझे सौंदरे चाहिए मेरी ब्यूटी मेरे बाल मेरा जो शरीर है वो इतना सुंदर हो जाए कि जो भी देखे बस देखता ही रह जाए इस तरह की कामना रखकर भी आप इस साधना को कर सकते हैं एक तालिस दिनों तक ये कीजेगा और इसके बाद देखिए किस तरह से जो है आपके भीतर परिवर्तन होना शुरू हो जाएगा अगर किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो कॉल कीजेगा 999-284-1625 पर धन्यवाद